नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका अपना मोक्ष चैनल, जहां पर मैं प्रिया पांडे आप सभी का धर्म कर्म से जुड़ी वीडियो में स्वागत करती हूं। दोस्तों, राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के बाद से राम मंदिर के दर्शन और रामलला के दर्शन के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ बेकाबू हो चुकी है। ऐसे में सीएम योगी काफी परेशान हैं और उन्होंने अफसरों की मीटिंग बुला ली है और श्रद्धालुओं को लेकर काफी सारे बड़े-बड़े फैसले किए हैं। चलिए आपको बताते हैं क्या फैसले किए हैं सीएम योगी ने राम मंदिर में बेकाबू भीड़ को देखते हुए। दोस्तों, राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के अगले दिन रामलला के दर्शन को श्रद्धालुओं का एकदम से हुजूम उमड़ पड़ा है। भीड़ इतनी थी कि उसे काबू करने के लिए पुलिस प्रशासन के पसीने छूट गए। भीड़ को व्यवस्थित करने के लिए पुलिस को उन पर लाठियां तक बरसानी पड़ी। मंदिर में श्रद्धालुओं की बेकाबू हुई भीड़ को देखते हुए सीएम योगी हेलीकॉप्टर से सीधे अयोध्या पहुंच गए और इसके बाद अफसरों की मीटिंग बुलाई। अफसरों के साथ सीएम योगी की मीटिंग जारी है। सूत्रों के अनुसार मीटिंग में भीड़ नियंत्रण और उनकी सुविधा को लेकर कोई बड़ा फैसला हो सकता है। श्रद्धालुओं की सुरक्षा को देखते हुए राम मंदिर में लॉकर सुविधा भी लागू की जा सकती है। इसको लेकर जल्द ही एक गाइडलाइन जारी होगी। राम मंदिर में आने वाले श्रद्धालुओं के लिए पार्किंग की भी व्यवस्था को लेकर कोई बड़ा फैसला हो सकता है। साथ ही साथ यात्री सुविधाओं को कैसे सुगम बनाया जाए, श्रद्धालुओं को किस तरह की कोई दिक्कत, किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो, श्रद्धालुओं को रामलला के दर्शन आसानी से मिल सके और बिंदुओं पर भी मीटिंग, इन सभी खास बिंदुओं पर भी मीटिंग में चर्चा हो सकती है। तो वहीं दूसरी ओर मंगलवार को रामलला के दर्शन करने के लिए अयोध्या आए श्रद्धालुओं को देखते हुए प्रशासन ने लोगों से बड़ी अपील की है। प्रशासन ने कहा है कि कृपया हड़बड़ाहट में अयोध्या न आए। साथ ही श्रद्धालुओं से 10-12 दिन के बाद अयोध्या आने की अपील की है। सोमवार अयोध्या में हुए राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के अगले दिन मंगलवार को राम भक्तों का सैलाब उमड़ पड़ा। दोपहर तक करीब ढाई से तीन लाख श्रद्धालु उनके दर्शन कर चुके हैं और इतने ही श्रद्धालु दर्शन के लिए इंतजार कर रहे हैं। अयोध्या में रामलला प्राण प्रतिष्ठा के बाद पहली बार राम दर्शन के लिए श्रद्धालुओं में रामनगरी की सड़कों पर उत्साह देखा गया। देश के विभिन्न कोने से राम भक्ति में लीन श्रद्धालु पहली बार दीदार को उमड़ पड़े।
अयोध्या में पहले दिन ही श्रद्धालुओं की इतनी ज्यादा भीड़ के चलते पूरी ट्रैफिक व्यवस्था ही लड़खड़ा गई। श्रद्धालुओं के साथ पुलिस को दिन भर गंतव्य तक सफर तय करने के लिए जद्दोजहद करते देखा गया। अयोध्या धाम में भीड़ को नियंत्रित करने के लिए सबसे पहले पुलिस ने वाहनों की एंट्री पर बंदिश लगाया और सभी एंट्री पॉइंट पर मोबाइल बैरियर लगाकर पुलिस की मुस्तैदी पैनी कर दी गई। अयोध्या धाम के उदया चौराहा, टेडी बाजार, मणि पर्वत चौराहा और साकेत पेट्रोल पंप से सिर्फ पास धारक वाहनों को चेकिंग के बाद प्रवेश की अनुमति मिली, लेकिन उन्हें भी पार्किंग स्थल तक ही जाने दिया गया, जबकि साधारण वाहनों को बैरियर से बैरंग लौटा दिया जा रहा था। उपनगरीय बस सेवा के तहत रामनगरी में चलाई गई ई बसों को भी एंट्री पॉइंट से प्रवेश नहीं मिल सका। श्रद्धालुओं को ई बसें एंट्री पॉइंट पर बैठाते नजर आई, लेकिन यात्रियों को वहां छोड़ते एक भी बस नहीं दिखी। उदय चौराहा, चूड़ामणि चौराहा और हाईवे स्थित साके पेट्रोल पंप के पास बैरियर से ही बसों को वापस कर दिया जा रहा था। तो फिलहाल जो राम मंदिर जाने के बारे में सोच रहे हैं, रामलला के दर्शन के बारे में सोच रहे हैं, वो जाने से पहले वहां के हालात को समझ ले और उसके बाद हो सके तो 10-12 दिन के बाद ही अपने रामलला के दर्शन को जाए, क्योंकि वहां पर जो श्रद्धालु हैं उनका सैलाब जिस तरीके से उमड़ पड़ा है वो वाकई काफी सोचने वाली बात है। देखते हैं कि अब सीएम योगी अफसरों की मीटिंग में कौन से बड़े फैसले लेते हैं इन सभी व्यवस्था को लेकर।